Hello friend, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम three phase transformer star delta connection और कैसे काम करता है इसके बारे में जानेंगे।
ट्रांसफार्मर म्यूचुअल प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। जब प्राइमरी वाइंडिंग में A.C सप्लाई दी जाती है तो इस वाइंडिंग के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र बनता है। इसी चुंबकीय क्षेत्र के मध्य रखी सेकेंडरी वाइंडिंग में ईएमएफ उत्पन्न हो जाता है। इसीलिए पावर या शक्ति को एक वोल्टेज स्तर से दूसरे वोल्टेज स्तर में संचरित हो जाती है। थ्री फेज ट्रांसफार्मर की बनावट, पहला टैंक, दूसरा कूलिंग पाइप, तीसरा कोर और चौथा ट्रांसफार्मर, पांचवा cooling oil. Three phase transformer के मुख्य भाग, पहला प्राथमिक वाइंडिंग, दूसरा द्वितीयक वाइंडिंग, तीसरा लेमिनेटेड कोर, चौथा कंटेनर या टैंक, पांचवा टर्मिनल। थ्री फेज ट्रांसफार्मर के तीन प्राइमरी कॉइल और तीन सेकेंडरी कॉइल होता है, जो कि प्राइमरी नीचे होता है और सेकेंडरी ऊपर होता है। पहला प्राथमिक वाइंडिंग या प्राइमरी वाइंडिंग, जिस वाइंडिंग में A.C सप्लाई दी जाती है वह प्राथमिक वाइंडिंग कहलाती है। यह बोबिन के ऊपर कुंडली कॉइल बनाकर टर्न देकर तैयार की जाती है। द्वितीयक वाइंडिंग या सेकेंडरी वाइंडिंग, जिस वाइंडिंग से हम अपने उपकरण को कनेक्ट करते हैं या चलाते हैं उसे द्वितीयक वाइंडिंग कहते हैं। तीसरा लेमिनेटेड कोर, यह सिलिकॉन स्टील की बनी होती है और इसके ऊपर प्राथमिक तथा द्वितीयक वाइंडिंग की जाती है। चौथा नंबर कंटेनर या टैंक। टैंक ट्रांसफार्मर को ठंडा रखने में सहायता करता है। इसमें तेल भरा रहता है जो इंसुलेशन तथा ट्रांसफार्मर को ठंडा रखता है। पांचवा नंबर टर्मिनल। टर्मिनल ट्रांसफार्मर के सिरों पर सप्लाई देने व लेने के लिए कार्य करता है। इनसे विद्युत ली व दी जाती है।
थ्री फेज ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग कनेक्शन के प्रकार। पहला प्राइमरी स्टार व सेकेंडरी स्टार, दूसरा प्राइमरी डेल्टा व सेकेंडरी डेल्टा, तीसरा प्राइमरी स्टार व सेकेंडरी डेल्टा, चौथा प्राइमरी डेल्टा व सेकेंडरी स्टार कनेक्शन किया जाता है। पहला प्राइमरी व सेकेंडरी स्टार ग्राफ। इसमें प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल दोनों का कनेक्शन स्टार में किया जाता है, जो कि स्टार कनेक्शन कहलाता है। प्राइमरी डेल्टा व सेकेंडरी डेल्टा। इस ट्रांसफार्मर में प्राइमरी कॉइल और सेकेंडरी कॉइल दोनों का कनेक्शन डेल्टा में किया जाता है। तीसरा नंबर प्राइमरी स्टार व सेकेंडरी डेल्टा। इस ट्रांसफार्मर के कनेक्शन में प्राइमरी स्टार में किया जाता है और दूसरा कॉइल डेल्टा में किया जाता है। चौथा नंबर प्राइमरी डेल्टा व सेकेंडरी स्टार। इसमें प्राइमरी कॉइल का कनेक्शन डेल्टा में और सेकेंडरी कॉइल का कनेक्शन स्टार में किया जाता है, जो कि यह ट्रांसफार्मर हमारे डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड तक पावर सप्लाई देने का काम करता है। इसका उपयोग हम अपने घरों में करते हैं।
इसी तरह नई नई जानकारी पाने के लिए मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।